UPSC 2023 की जो मैंने स्ट्रेटेजी बनाई थी गाइस, तो ये उसका एक समरी मैंने बनाई है। 13 मंथ्स है अगले साल एग्जाम के लिए और मैंने 13 मंथ्स को 5 फेजेस में डिवाइड किया। देखो स्ट्रेटेजी बहुत ज़रूरी होती है, हर एक तरीका होता है करने का, ऐसा नहीं कि जब मर्जी आपकी कुछ भी करिए। अगर आप ध्यान से देख सकते हैं यहाँ पे 5 फेजेस में मैंने डिवाइड किया है, जैसे कि स्टार्टिंग के 1 2 3 4 5 फेजेस हैं, कितने दिन कितने महीने वो सब मेंशन कर रखा है, उसके क्या क्या कॉम्पोनेंट्स हैं, ईच एंड एवरीथिंग। मतलब सिंपल सी बात है, सबसे पहले आप एग्जाम को समझेंगे, जाहिर सी बात है आप पहले एग्जाम को समझेंगे, जब आप समझ लेंगे पहले तो मन बनाएंगे, फिर समझेंगे, समझने के बाद आप अपना बेसिक फाउंडेशन मजबूत करेंगे, यानी कि भाई थोड़ा बहुत तो जो बेसिक कंसेप्ट वो क्लियर होनी चाहिए ना। उसके बाद आप जब स्टैंडर्ड बुक्स पे आएंगे, यानी थोड़ी हाई लेवल की नॉलेज आप गेन करेंगे, तो उसके बाद क्या होगा, आप अपने आप को आप टेस्ट करेंगे, that is it. तो एक तरीका होता है, हर चीज़ एक स्टेप बाय स्टेप आपको मूव ऑन करना है। एंड ये सारी चीज़ें मैंने मेंशन कर रखी हैं। आप जो डिटेल वीडियो है इसका 2023 का, वो भी मैंने अपने यूट्यूब पे डाल रखा है, आप इसको गो थ्रू कर सकते हो, ठीक है।